अगर आरजेडी ने, जो कि दबाव बनाती रही है आरजेडी nitish kumar पर कुर्सी छोड़ने का, जगदानंद सिंह और तमाम नेताओं के बयान, अगर आरजेडी ने फिर उस तरह से प्रेशर बढ़ाने की कोशिश की तो जो हरिवंश के रूप में nitish kumar का प्लान बी है उसको वो एग्जीक्यूट कर देंगे, उसको वो कर देंगे।
आपके सवाल का जवाब मैं एक चुटकुला के माध्यम से देता हूं। कल मैं एक चुटकुला पढ़ रहा था, उसमें यह था कि nitish kumar किसी अज्ञात बीमारी से ग्रसित हो गए हैं और बेचैनी की स्थिति में डॉक्टर के पास जाते हैं।
जी।
कहते हैं कि मुझे अजीब सा फील हो रहा है और ये फीलिंग हर 2-3 साल पर होने लगता है, समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या हो गया है। तो डॉक्टर नब्ज देखने के बाद कहते हैं कि देखो, ऐसे कोई बायोलॉजिकल बीमारी आपको नहीं हुई है, एक बीमारी जो मेरे समझ में आ रही है कि कुर्सी की बीमारी आपको है। तो nitish kumar कहे कि भाई ये भी गंभीर बीमारी है, इससे मुक्त हम कैसे हों? तो कहे कि इसके लिए मेडिसिन में कोई दवा नहीं है, मेडिकल साइंस में योग में एक आसन है जो आप करते रहिए, ये बीमारी आपकी सही रहेगी। तो कहे कौन सा? कहे पलटासन।
nitish kumar पर लौटते हैं सर, क्या वाकई nitish kumar ने एक बड़े खेल की गुंजाइश अभी रखी है बिहार की राजनीति में? हरिवंश का जिक्र आ रहा है, जेडीयू के राज्यसभा सांसद हैं, राज्यसभा के उपसभापति हैं। एक तो प्रशांत किशोर का बयान है, उन्होंने कहा कि nitish kumar ने चैनल खुला रखा है बीजेपी के साथ दोस्ती का। और दूसरी, कल जो घटनाक्रम सामने आया, एक तरफ बिहार में nitish kumar की पार्टी के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, उपवास पर बैठे हुए थे इस बात का विरोध करते हुए कि संसद भवन का उद्घाटन, नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, राष्ट्रपति के द्वारा किया जाना चाहिए। और दूसरी तरफ उन्हीं की पार्टी के जेडीयू के जो सांसद हैं, राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गुणगान कर रहे हैं। ये जो उद्घाटन पूरा है जिसका nitish kumar विरोध कर रहे हैं, उसका वो समर्थन कर रहे थे।
अभी तक की जो घटनाक्रम है, जो भी डेवलपमेंट है, उससे प्रशांत किशोर के उस बयान को बल मिलता है जिसके आधार पर वो कहते हैं कि हरिवंश के माध्यम से nitish kumar बीजेपी के साथ पुनर्गठबंधन का रास्ता एक खोल के रखे हैं। क्योंकि हरिवंश जी ने राज्यसभा के उपसभापति पद से इस्तीफा अभी तक नहीं दिया। सदन के अंदर और सदन के बाहर प्रत्यक्ष और परोक्ष शब्दों के साथ हरिवंश जी केंद्रीय नेतृत्व, बीजेपी के केंद्रीय गवर्नमेंट का, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की सरकार की तारीफ भी करते रहे हैं। कल जिस तरीके से हरिवंश जी का भाषण हुआ नए संसद भवन में, उसमें उन्होंने स्पष्ट तौर पर nitish kumar के तमाम शंकाओं का जवाब देने की कोशिश की है। इसके बावजूद आज तक अगस्त 2022 में गठबंधन टूटा था और मई 2023 में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। 5 और 4, 9 महीना, 10 महीना, 9-10 महीना बीतने को है।
9 महीने हो गए।
जदयू की तरफ से एक बार भी हरिवंश जी को लेकर तीखी टिप्पणी, नहीं की गई। हरिवंश जी को इस्तीफा देने के लिए नहीं कहा गया, हरिवंश जी से कभी भी सवाल जवाब नहीं किया गया और न ही हरिवंश जी ने कभी भी nitish kumar को टारगेट पर लिया और nitish kumar को रडार पर लिया। तो क्यों ना ऐसा माना जाए कि nitish kumar की सहमति से हरिवंश जी जेडीयू और बीजेपी के बीच में भविष्य में कोई संभावना बनी रहे और बची रहे, इसके लिए एक पुल का काम वो कर रहे हैं। रहा सवाल कल के उपवास का, कल कितने बजे से ये लोग धरना उपवास, और इस गर्मी के मौसम में अमूमन तौर पर लोग घर में कितने बजे खाना, 9-10 बजे खाना खा लेते हैं।
11 बजे से 9-10 बजे, 9-10 बजे खा।
ये लोग घर से भर पेट हलवा खा के और वहां पर जाके भूखमरी पर भाषण दे रहे थे। ये उपवास नहीं था, ये एक पॉलिटिकल ड्रामेबाजी थी और इसको जनता समझती है। उपवास अगर आपको करना हो सुबह 6 बजे से बैठिए और रात 7 बजे, शाम 7 बजे तक बैठे रहिए। ये उपवास नहीं है, ये एक तरीके का वास है। कई लोग आपस में एक जगह पर वास कर रहे हैं, एक टेंट के नीचे बैठ रहे हैं, गपसड़ाका हुआ, थोड़ा सा पॉलिटिकल ड्रामेबाजी हो गई, कहानी खत्म। इन लोगों का कोई भी विषय पर कोई स्पष्ट स्टैंड नहीं है, ये ढुलमुल की नीति पर चल रहे हैं और इसका एक प्रखर प्रमाण है हरिवंश जी के माध्यम से ये बीजेपी के साथ जाने का रास्ता खोले हुए हैं।
एक आखिरी सवाल है सर कि अगर आरजेडी ने, जो कि दबाव बनाती रही है आरजेडी nitish kumar पर कुर्सी छोड़ने का, जगदानंद सिंह और तमाम नेताओं के बयान, अगर आरजेडी ने फिर उस तरह से प्रेशर बढ़ाने की कोशिश की तो जो हरिवंश के रूप में nitish kumar का प्लान बी है उसको वो एग्जीक्यूट कर देंगे, उसको वो कर देंगे।
आपके सवाल का जवाब मैं एक चुटकुला के माध्यम से देता हूं। कल मैं एक चुटकुला पढ़ रहा था, उसमें यह था कि nitish kumar किसी अज्ञात बीमारी से ग्रसित हो गए हैं और बेचैनी की स्थिति में डॉक्टर के पास जाते हैं।
जी।
कहते हैं कि मुझे अजीब सा फील हो रहा है और ये फीलिंग हर 2-3 साल पर होने लगता है, समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या हो गया है। तो डॉक्टर नब्ज देखने के बाद कहते हैं कि देखो, ऐसे कोई बायोलॉजिकल बीमारी आपको नहीं हुई है, एक बीमारी जो मेरे समझ में आ रही है कि कुर्सी की बीमारी आपको है। तो nitish kumar कहे कि भाई ये भी गंभीर बीमारी है, इससे मुक्त हम कैसे हों? तो कहे कि इसके लिए मेडिसिन में कोई दवा नहीं है, मेडिकल साइंस में। योग में एक आसन है जो आप करते रहिए, ये बीमारी आपकी सही रहेगी। तो कहे कौन सा? कहे पलटासन। हर 2-3 साल पर आप पलटासन करते रहिए, स्थिति आपकी सही रहेगी। तो अगर ज़्यादा असहज स्थिति राजद वालों ने क्रिएट किया, nitish kumar की बेचैनी बढ़ गई, तो ये पुनः एक पलटासन कर सकते हैं और पुनः बीजेपी के साथ जा सकते हैं। इसमें लेस मात्र भी शंका किसी को नहीं होना चाहिए।